तो जैसा कि आपको पता होगा, अगर आप अपने आसपास देखें अपने इन्वायरमेंट को, तो आप देखेंगे कोई भी चीज़ परमानेंट नहीं है, वो चेंज होती रहती है। जैसे कि आप अभी सीज़न को देख लीजिए, गर्मी थी, गर्मी के बाद बारिश का मौसम है, बारिश के बाद जो है ठंडी का मौसम, ठंडी के बाद फिर से गर्मी का मौसम, तो यानी ये सीजन्स क्या है, चेंज होता रहता है। आप अपने आप को देख लीजिए, आपका बॉडी स्ट्रक्चर, आपकी मेमोरी, आपकी नॉलेज, वो क्या है, कंटिन्यूस लेवल पर चेंज होती रहती है। तो चेंज जो है वो ह्यूमन एस्पेक्ट का जो है एक इंपॉर्टेंट और नेसेसरी एस्पेक्ट है लाइफ, ह्यूमन लाइफ का। तो चेंज क्या होता है? Change means alteration in system, यानी कि कोई चीज़ चली आ रही है उसमें जब आप कुछ अल्टरेशन कर देते हैं, कुछ न्यू एडिशन कर देते हैं या फिर कुछ सब्ट्रैक्ट कर देते हैं, तो वो चेंज कहलाता है, बदलाव चेंज कहलाता है। तो ऑर्गेनाइजेशन में भी क्या होता है कि बहुत सारी चेंजेस होती रहती हैं। कभी कोई किसी की पोस्टिंग होकर कहीं और चला जाता है, कोई नया अपॉइंटमेंट हो जाता है, कोई रिटायर हो जाता है, कोई नई टेक्नोलॉजी आ जाती है, कोई नया इन्वायरमेंट आता है, कोई नया रूल रेगुलेशन आ जाता है। तो ये क्या है, इसकी वजह से चेंज होता रहता है। तो यही चीज़ क्या है, organisational change. Organisational change involves making change in organisation, यानी कि ऑर्गेनाइजेशन की वर्किंग में, उसके एम्प्लॉयज़ में, उसके एनवायरनमेंट में जब भी कोई अल्टरेशन होता है तो उसी को organisational change कहते हैं। तो ये क्या है, एक कंटिन्यूअस process है। ये नहीं कि एक बार ऑर्गेनाइजेशन बन गया, चल गया तो उसके बाद कोई चेंज ही नहीं होगा। ये कंटिन्यूअस process यानी कि चेंज होता रहता है, कुछ ना कुछ आपको चेंज करने का मिलेगा। हो सकता है आपकी वर्किंग पैटर्न में ही चेंज हो जाएगा। आज आप एक तरीके से फॉर्मेट में कोई चीज़ बना रहे थे, कल वही फॉर्मेट चेंज हो जाएगा, ठीक। तो ये जो चेंज है ये होल ऑर्गेनाइजेशन, इस पूरे ऑर्गेनाइजेशन को अफेक्ट करता है। कुछ पार्ट जो होते हैं ऑर्गेनाइजेशन के वो ज़्यादा अफेक्ट होते हैं, तो वहीं पे कुछ पार्ट कम अफेक्ट होते हैं, लेकिन अफेक्ट होते हैं, इनका असर पूरे ऑर्गेनाइजेशन पे होता है, ये जो चेंजेस होते हैं ऑर्गेनाइजेशनल चेंजेस। और ये जो है, जो भी चेंज होते हैं ये एक स्ट्रेस भी क्रिएट करते हैं पर्सनल के ऊपर, यानी कि जो भी ऑर्गेनाइजेशन में एम्प्लॉय काम कर रहे हैं उनके ऊपर एक स्ट्रेस भी जनरेट होता है, प्रेशर जनरेट होता है organisational change की वजह से। तो organisational change means changing in organisation working pattern और एनवायरनमेंट। ऑर्गेनाइजेशन एनवायरनमेंट में जो भी चेंजेस करते हैं तो वो organisational change कहलाता है। तो कौन-कौन से फैक्टर्स हैं जो कि organisational change को नेसेसिटेट करते हैं, यानी कि जिनकी वजह से organisational change होना होता है। तो कुछ एक्सटर्नल फैक्टर्स होते हैं तो कुछ इंटरनल फैक्टर होते हैं। तो एक्सटर्नल फैक्टर जैसे कि टेक्नोलॉजी एडाप्टेशन। अब सपोज करिए कि टेक्नोलॉजी चेंज हो गई तो आपको भी उसके अकॉर्डिंग चेंज होना पड़ेगा। पहले ओल्ड टेक्नोलॉजी आती थी जो कि कॉस्टली भी होती थी, अब जो है न्यू टेक्नोलॉजी होंगी जो कि चीप भी हैं और आपको उसके अकॉर्डिंग जो है चेंज करना पड़ता है। वो मशीनरी हो सकता है, वो कंप्यूटर का यूज़ हो सकता है, वो लैपटॉप, डेस्कटॉप, इन सब का यूज़ हो सकता है। तो टेक्नोलॉजी अडॉप्ट करना होगा और आपको उसके लिए चेंज होना होगा। पहले बैंक्स में देखिए, पहले बैंक्स में रजिस्टर्स में आपके जो है एंट्रीज होती थी, किसका कितना अमाउंट है, कितना पैसा है, हाथों से लिख के दिया जाता था आपके पासबुक में। फिर ये टेक्नोलॉजी चेंज हुई और अब जो है आपको सारा कुछ घर बैठे आपके मोबाइल पर आपका पूरा पासबुक दिख जाता है। तो टेक्नोलॉजी अडॉप्टेशन और इसकी वजह से आपको चेंज होना पड़ेगा। चेंज इन मार्केटिंग कंडीशन, यानी कि कंपटीटर्स आपके लगातार बढ़ते चले जा रहे हैं, बायर्स जो है, बायर्स की टेस्ट प्रेफरेंसेस उनकी चेंज हो रही है, उनके बायर्स अवेयरनेस चेंज हो रहा है, तो उसके अकॉर्डिंग आपको जो है अपनी मार्केटिंग स्ट्रेटजी में भी चेंज करना पड़ता है और उसकी वजह से ऑर्गेनाइजेशन में चेंज करना पड़ता है। सोशल चेंजेस यानी कि एजुकेशन लेवल जो है सोसाइटी की चेंज हो रही है, वर्किंग आवर्स चेंज हो रहे हैं, उनकी नीड्स चेंज हो रही हैं, उनका लिविंग स्टैंडर्ड चेंज हो रहा है, तो उसके अकॉर्डिंग भी आपको जो है अपने ऑर्गेनाइजेशन को चेंज करना पड़ता है। पॉलिटिकल एंड लीगल चेंजेस यानी कि गवर्नमेंट हर पाँच साल बाद बदल जा रही है, लॉज कभी कोई भी अमेंडमेंट्स चले आ रहे हैं, आप देखते हैं कंपनी एक्ट में अमेंडमेंट्स आ रहे हैं, कभी जीएसटी में अमेंडमेंट्स आ रहे हैं, तो कभी इनकम टैक्स में अमेंडमेंट आ रहे हैं, कभी जो है गुड्स को रिलेटेड जो है अमेंडमेंट्स आ रहे हैं, तो इनके अमेंडमेंट्स की वजह से क्या है आपको भी चेंज करना पड़ता है, ऑर्गेनाइजेशन को भी उन लॉज को फॉलो करना पड़ेगा और उसके लिए उनको अपने आप को चेंज करना पड़ता है। तो ये कुछ एक्सटर्नल फैक्टर हो गए। यहीं पे कुछ इंटरनल फैक्टर होते हैं जिसकी वजह से चेंज जरूरी है, that is change in managerial personnel. जब कोई मैनेजर पर्सन है कि कोई टॉप लेवल पे है या फिर मैनेजर लेवल पे है, उसका प्रमोशन हो जाता है, उसका ट्रांसफर हो जाता है, उसमें कोई चेंज रिटायर हो जाता है, तो आपको कोई नया पर्सनल आ जाएगा, कोई नया पर्सन उस पर रिक्रूट होकर आएगा, तो क्या होगा, उसका वर्किंग पैटर्न अलग होगा, और वर्किंग पैटर्न अलग होगा तो ऑर्गेनाइजेशन में कहीं ना कहीं चेंज होगा, स्ट्रेस भी जनरेट होगा एम्प्लॉयज़ में। होता नहीं है कि यार ये नए बॉस आ गए, नए बॉस कैसे होंगे पता नहीं कैसे काम करेंगे, तो एक डर सा बना रहता है कि पता नहीं कैसे होंगे, अब काम अच्छे से होगा या ख़राब होगा, तो ये चीज़ें डर बनी रहती है। तो ये भी क्या है, चेंज का एक फैक्टर है। वहीं पे deficiency in existing organisational practices, यानी कि जो आपकी ऑर्गेनाइजेशनल प्रैक्टिसेस अभी चल रही हैं उसमें कुछ ना कुछ कमी है, चाहे वो पॉलिसी में कोई कमी है, चाहे स्पैन ऑफ मैनेजमेंट यानी कि एक एम्प्लॉय एक मैनेजर के अंदर बहुत सारे एम्प्लॉय हैं, या फिर लेवल ऑफ मैनेजमेंट यानी कि ज़्यादा लेवल है, कम्युनिकेशन सही से नहीं हो पा रहा है, इन्फॉर्मेशन सही से पहुँच नहीं पा रहा, तो कुछ ना कुछ डिफिशियंसी है, तो उसको भी बदलने के लिए आपको चेंज करना पड़ता है। तो ये कुछ फैक्टर्स हैं जिसकी वजह से ऑर्गेनाइजेशन में चेंज होते हैं। ये फैक्टर्स है जिसकी वजह से ऑर्गेनाइजेशन में चेंज होता है। टेक्नोलॉजी अपग्रेड, आप पहले देखेंगे लैंडलाइन फ़ोन आता था, फ़ोन पहले था ही नहीं, फिर लैंडलाइन फ़ोन आया, लैंडलाइन से टू जी मोबाइल आया, टू जी से थ्री जी, थ्री जी से फोर जी, फोर जी से फाइव जी, तो ये टेक्नोलॉजी चेंज होती है, उसके अकॉर्डिंग आपको चेंज होते रहना पड़ेगा, क्योंकि अगर आप अपने आप को चेंज नहीं करेंगे ना तो फिर आप करंट जो मार्केट है उसको आप अडॉप्ट नहीं कर पाएंगे, उसको फेस नहीं कर पाएंगे, कम्पीट नहीं कर पाएंगे आप कंपटीटर से, क्योंकि कंपटीटर जो आएगा वो चेंज करेगा, या फिर हो सकता है आज के टाइम पर जो ऑर्गेनाइजेशन ओपन करेगा वो हाई लेवल के टेक्नोलॉजी को यूज़ कर रहा होगा, वहीं पर आप पुराने चले आ रहे हो और अपने आप को चेंज नहीं किया तो आपकी टेक्नोलॉजी पुरानी रह जाएगी, तो आप कम्पीट नहीं कर पाएंगे। तो चेंज जो है वो ज़रूरी है। पॉजिटिव वे में अगर देखें तो चेंज ज़रूरी है। अब बात कर लें कि चेंज होता कैसे है। अगर आपका पुराना ऑर्गेनाइजेशन है और पुराने लेवल पे चले है तो आपको चेंज कैसे होता है। तो कर्ट लेविन ने जो है थ्री स्टेप्स मॉडल दिया था चेंज का। Kurt Lewin developed change model involving three step. कौन सा? अनफ्रीजिंग, चेंजिंग एंड रिफ्रीजिंग। देखिए फ्रीज मतलब क्या होता है, जमा देना, यानी कि जैसे पानी आप होता है ना, पानी को फ्रिज में रख देते हैं तो फ्रिज में रख देते हैं तो पानी जम जाता है। तो अनफ्रीजिंग यानी कि वो जो जम चुका है उसको अनफ्रीज करो, यानी कि उसको दोबारा से पिघलाओ, यानी कि जो आपका पुराना पैटर्न काम करने का था उसको चेंज करिए, उसको अनफ्रीज करिए। ठीक है, एम्प्लॉय को बताइए कि अब हम ये चेंज करने वाले हैं, उसको रेडी करिए एम्प्लॉय को कि हम अब लैपटॉप डेस्कटॉप का यूज़ करने वाले हैं, अब जो रजिस्टर में काम होता था वो नहीं होगा, अब लैपटॉप या डेस्कटॉप का यूज़ किया जाएगा, ईआरपी का यूज़ किया जाएगा, सॉफ्टवेयर का यूज़ किया जाएगा, तो उनको अवेयर करिए। अवेयर करने के बाद क्या करेंगे, आप चेंज करना स्टार्ट कर देंगे, ठीक है, कि धीरे धीरे आप रजिस्टर बंद करो, कंप्यूटर पे आ जाओ। फिर धीरे धीरे जब कंप्यूटर पे सब लोग काम करना स्टार्ट कर देंगे तो उसके बाद आप क्या करते हैं, उसको रिफ्रीज कर देते हैं, यानी कि अब जो है रजिस्टर का यूज़ नहीं होगा, अब सिर्फ डेस्कटॉप पे ही काम होगा। तो दैट इज़ रिफ्रीजिंग, यानी नए पैटर्न को रिफ्रीज करना। क्लियर। अब सपोज करिए पानी था, पानी को आपने जमा दिया, आप पानी में आप जो है शुगर डालना चाहते थे तो आप पानी को पहले रिफ्रीज करोगे, अनफ्रीज करोगे, उसमें पानी में शुगर डालोगे, मिक्स करोगे, उसके बाद दोबारा से फ्रीज कर दोगे। तो दैट इज़ चेंजिंग. क्लियर। तो creating the perception that a change is needed. Unfreezing में यही करते हैं कि हम परसेप्शन बनाते हैं सभी एम्प्लॉयज़ के अंदर कि चेंज जो है ज़रूरी है और उनको कम्युनिकेट किया जाता है। फिर उसके बाद moving toward the new desired level of behaviour, यानी कि जो चेंज करना था आप उसी तरफ मूव करिए। और जब आप देखते हैं कि सभी लोग उस नए पैटर्न को फॉलो करने लग गए तो उसको सॉलिडिफाई कर दीजिए, यानी कि अब उस पैटर्न को नॉर्म बना दीजिए कि अब यही काम होगा, पुराने वाले काम नहीं होंगे, पुराने तरीके से काम नहीं होंगे, इस नई टेक्नोलॉजी के थ्रू ही काम होगा। तो अगर आप दूसरे तरीके से समझे प्लान्ड process को चेंज करने का, तो that is identified need for change, यानी कि पहले आप आइडेंटिफाई करिए कि चेंज की नीड ज़रूरी है या नहीं है। अगर है तो उसमें डिटरमाइन करिए कि कौन से एलिमेंट को चेंज करने की ज़रूरत है, कौन से एलिमेंट को चेंज करने की ज़रूरत है। अब जब आइडेंटिफाई कर लेंगे उसको तो फिर प्लान करिए चेंज करने को कि कैसे टेक्नोलॉजी चेंज करना है या फिर कोई दूसरी चीज़ है कि मार्केटिंग कंडीशन चेंज करना है, सोशल चेंजेस करना है, कौन सी चेंज करना है, उसको आप स्ट्रक्चर चेंज करना है तो उसको आप प्लान करिए। उसके बाद चेंजेस जो असेसिंग चेंज फोर्सेज होते हैं उनको, जो चेंज फोर्सेज है उनको असेस करिए, यानी कि आपको देखना है, देखिए दो टाइप के फोर्स होते हैं, एक रिस्ट्रेनिंग फोर्स होता है, एक ड्राइविंग फोर्स होता है। रिस्ट्रेनिंग फोर्स यानी कि जो चेंज होने से रोकेगा आपको, और ड्राइविंग फोर्स जो आपको सपोर्ट करेगा चेंज करने के लिए। तो उन दोनों फैक्टर्स होते हैं, दोनों को बीच में इक्विलिब्रियम लेके आना पड़ता है, यानी कि रिस्ट्रेन जो कर रहे हैं और जो ड्राइविंग फोर्स है दोनों बराबर रहे, या फिर रिस्ट्रेनिंग को आपको मिनिमाइज करना है और ड्राइविंग फोर्स को मैक्सिमाइज करना है। उसके बाद फिर चेंज एक्शन लेना है। एक्शन फॉर चेंज में वही चीज़, unfreeze, then change and then refreeze, और उसके बाद फीडबैक एंड रिव्यू, यानी कि आपने जब चेंज कर लिया तो उसके बाद फीडबैक भी लीजिए कि जो चेंज हुआ है वो क्या वो सही है, क्या वो इफेक्टिव है, क्या उससे ऑर्गेनाइजेशन को फ़ायदा हो रहा है, एम्प्लॉय को फ़ायदा हो रहा है या नहीं हो रहा है। अगर नहीं हो रहा है तो फिर से आप जो है इस चेंज को दोबारा से process को फॉलो करेंगे। क्लियर। तो प्लान चेंज, अनप्लान चेंज, देखिए कुछ चेंजेस क्या होते हैं प्लान्ड होते हैं, यानी कि जिसके लिए आप पहले से प्रिपेयर होते हैं। वहीं पे कुछ चेंजेस क्या होते हैं अनप्लान्ड होते हैं, जो एनवायरनमेंट पे, कंडीशन पे, सिचुएशन पे डिपेंड करता है। तो ये जो process है वो प्लान चेंज के लिए है कि जब आप पूरी प्लानिंग के साथ चेंज करते हैं तो यही करते हैं कि पहले आप चेंज की नीड को आइडेंटिफाई करते हैं, एलिमेंट्स कौन से चेंज करने हैं वो डिटरमाइन करते हैं, फिर चेंज को प्लान करते हैं, फिर चेंजिंग फोर्सेस हैं उसको एसेस करते हैं, कितने रिस्ट्रेनिंग है, कौन से ड्राइविंग फोर्सेज हैं, फिर उसके बाद अनफ्रीज करते हैं उस चीज़ों को, फिर चेंज करके रिफ्रीज करते हैं, फिर फीडबैक एंड रिव्यू लेते हैं। तो ये चेंजिंग का, Organisational change का process है। resistance to change, तो Organisational change में जब भी कोई ऑर्गेनाइजेशन चेंज करता है, चाहे वो टेक्नोलॉजी से रिलेटेड है, चाहे एनवायरनमेंट से, चाहे लॉ से, चाहे वर्किंग पैटर्न से, तो वहाँ पे कुछ ना कुछ एम्प्लॉय ऐसे होते हैं जो कि उस चेंज को रजिस्ट करते हैं।
तो जब भी कोई नया चेंज होता है, जब भी कोई नई चेंज आती है, तो एम्प्लॉय जो है या फिर पर्सन जो है वो तीन तरीके से रिस्पॉन्ड कर सकते हैं। अब सपोज करिए कि आपके घर में कोई नई चीज़ लेके आए हैं आपके फैमिली वाले, तो आप उस पर तीन तरीके का रिएक्शन दे सकते हैं। या तो आप बहुत खुश होंगे, या तो एकदम खुश नहीं होंगे, या फिर आप ओके ओके यानी कि ना खुश होंगे ना ही दुखी होंगे। तो तीन तरीके का रिएक्शन होता है। तो उसी तरीके से जब ऑर्गेनाइजेशन में कोई चेंज होता है तो एम्प्लॉय जो है तीन तरीके से रिस्पॉन्स कर सकते हैं। Three possible alternative of human response to change. पहला क्या होगा? रेजिस्टेंस, यानी कि आप रजिस्ट करोगे नहीं हमें ये नहीं चाहिए। When perceive that change likely to affect unfavourably, यानी कि जब आपको लगता है कि ये जो नई चीज़ है, ये जो चीज़ होने वाली है, जो चेंज होने वाला है, ये आपको, आपके फेवर में नहीं है, यानी कि कहीं ना कहीं आपको नेगेटिव तरीके से इंपैक्ट करेगा, तो आप उस चेंज को रजिस्ट करते हैं, उससे अपोज करते हैं, उसको अपोज करते हैं, आप वो कहते हैं कि ये चेंज मत करो। या फिर आप जो है दूसरा रिएक्शन दिखा सकते हो इनडिफरेंस, यानी कि ना ही आप खुश होगे ना ही आप दुखी होगे, ठीक है चेंज हो रहा है होने दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है, ना पहले हमें दिक्कत थी ना अभी हमें दिक्कत है। या फिर तीसरा, आप उस चेंज को एक्सेप्ट करते हो, उस चेंज को एक्सेप्ट करते हो यानी कि आप दिखाते हो कि यस ये हमारे लिए फेवर में है, इससे हमें फ़ायदा होगा, और आप हैप्पी होते हो, यानी कि उस चेंज को एक्सेप्ट करते हो और इंथुसियास्टिकली जो है आप उसके लिए काम भी करते हो। तो तीन तरीके का आप जो है रिएक्शन दिखा सकते हो, या तो रजिस्टर करोगे, या तो इंडिफरेंस रहोगे, या तो एक्सेप्टेंस रहोगे। तो जब Organisational change होता है तो ऐसे एम्प्लॉय जो एक्सेप्ट कर ले रहे हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, इंडिफरेंस है तब भी कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन जो रजिस्ट करते हैं उनसे दिक्कत होती है। तो रेजिस्टेंस टू चेंज क्यों होता है, क्यों एम्प्लॉय जो है रेजिस्टेंस करते हैं, रजिस्ट करते हैं चेंज को, तो सबसे पहले हम ये देखेंगे। तो इस पे दो फैक्टर्स हैं, कुछ इंडिविजुअल फैक्टर्स होते हैं, कुछ ऑर्गेनाइजेशनल फैक्टर होते हैं, जिसकी वजह से एम्प्लॉय रजिस्ट करता है किसी भी चेंज को। तो इंडिविजुअल फैक्टर्स हम पहले देखेंगे। तो इंडिविजुअल फैक्टर में सबसे पहले चीज़ की प्रॉब्लम ऑफ एडजस्टमेंट, यानी कि जब भी कोई चेंज होगा तो वहाँ पे एडजस्टमेंट की प्रॉब्लम आती है, यानी कि पहले जो वर्किंग पैटर्न था उस पर हम जो है अच्छे से आराम से अपना काम कर लेते थे, हमें पता था कि कब कहाँ कैसे क्या करना है, लेकिन जब अब चेंज होगा तो उसमें हम एडजस्ट नहीं कर पाते। हो सकता है कि नई टेक्नोलॉजी है, अब उस नई टेक्नोलॉजी को कैसे चलाना है, कैसे करना है, वो जो है प्रॉब्लम आती है। तो ये सोचकर हम जो है रजिस्ट करते हैं चेंज को। दूसरा है इकोनॉमिक रीजन। इकोनॉमिक रीजन्स में क्या है कि हमको लगता है कि अगर चेंज हुआ तो हो सकता है हमारी जॉब चली जाए, या फिर हो सकता है हमारी सैलरी कट हो जाए, तो ये सब सोच के, ये सब परसीव करके जो है हम रजिस्ट करते हैं। अफेक्टिंग अनफेवरेबली, यानी कि जब हमें लगता है कि हमारा पैसा कम होने वाला है, फिर हमारी सैलरी कम हो जाएगी, तब हम रजिस्ट करेंगे। तीसरा है इमोशनल फैक्टर, यानी कि एक होता है कि अननोन का डर, यानी कि पता नहीं क्या होगा, चेंज हो जाएगा तो पता नहीं कैसे होगा, कंप्यूटर्स आ जाएंगे, कंप्यूटर पर काम करना होगा, हम सही से कर पाएंगे नहीं कर पाएंगे, हमारी परफॉर्मेंस पुअर तो नहीं हो जाएगी। तो ये सब चीज़ें हैं, एटीट्यूड, लाइक डिसलाइक, ये सब फैक्टर की वजह से भी क्या करते हैं हम रजिस्ट करते हैं चेंज को। या फिर ऑब्सोलेसेंस ऑफ स्किल्स, यानी कि हमको लगता है कि जो हमारी स्किल्स थी वो अब जो है ऑब्सोलीट हो जाएगी, यानी कि अब वो डिसअपियर हो जाएगी, उसका कोई यूजफुल नहीं हो जाएगा। सपोज करिए कि आप जो है हाथों से कोई कलाकारी अच्छे से कर लेते थे, लेकिन अब कंप्यूटर आ गया, फिर मशीन आ गया, उसका यूज़ करके जो है वो चीज़ बनाई जा रही है, तो फिर आपको डर लगता है कि कहीं आपकी जो कैपेबिलिटी थी, आपकी जो स्किल्स थे वो ऑब्सोलीट हो जाएंगे, वो खो जाएंगे, इसलिए भी आप जो है रेजिस्टेंस करते हैं चेंज को। या फिर ग्रुप नॉर्म्स, यानी कि ग्रुप, जिस ग्रुप से आप बिलोंग करते हैं, यानी आप तो नहीं कर रहे हो, लेकिन जिस ग्रुप से आप बिलोंग करते हैं वो ग्रुप कहता है कि नहीं ये चेंज नहीं होना चाहिए, तो आप भी मजबूरी में क्या कहते हो कि उस चेंज के लिए रजिस्ट करते हो, ठीक। तो ये चीज़ इंडिविजुअल फैक्टर हो गई। इसी वजह से जो है कोई भी ऑर्गेनाइजेशन में चेंज होता है तो उसको आप रजिस्टर करते हैं जो एम्प्लॉय होते हैं वो रजिस्ट करते हैं। या फिर कुछ ऑर्गेनाइजेशनल फैक्टर होते हैं। ऑर्गेनाइजेशनल फैक्टर में जैसे कि threat of power and influence, यानी कि कुछ लोगों को लगता है जो मैनेजर लेवल पे होते हैं या जिनके अंदर को लोग काम लोग कर रहे होते हैं, उनको लगता है कि कहीं उनकी पावर या उनकी इन्फ्लुएंस जो है वो चली ना जाए, यानी कि कोई नई टेक्नोलॉजी आएगी उसकी टेक्नोलॉजी के बारे में उनको नहीं पता है लेकिन उनके नीचे वाले को पता है, तो नीचे वाले को ज़्यादा प्रेफरेंस मिल जाएगी, उनको कम मिलेगी। तो ये एक डर बन जाता है कि चेंज हुआ तो मेरी पावर, मेरी इन्फ्लुएंस जो है वो चली जाएगी, कम हो जाएगी, तो इसलिए वो चेंज के लिए रजिस्ट करते हैं। दूसरा रीजन हो सकता है रिसोर्स कंस्ट्रेंट, यानी कि हो सकता है कि वो जो ऑर्गेनाइजेशन में रिसोर्सेज अवेलेबल ना हो, इसीलिए भी जो है वो रजिस्ट करते हैं चेंज को। या फिर संक कॉस्ट, यानी कि ऑर्गेनाइजेशन को लगता है कि जो हमने इन्वेस्टमेंट किया हुआ है ओल्ड असेट्स में या फिर जो चीज़ें पुरानी हम ऑलरेडी जिसमें पैसा लगा के रखें वो हमारा पैसा बेकार हो जाएगा अगर कोई नई चीज़ आती है तो। तो इस वजह से भी जो है चेंज को रजिस्ट किया जाता है। तो ये सारे फैक्टर्स हैं जिसकी वजह से चेंज को एम्प्लॉय जो है रजिस्ट करते हैं, वो नहीं चाहते हैं कि चेंज हो। तो अब इन सबसे ओवरकम कैसा है? देखिए चेंज क्या है, चेंज जरूरी है, चेंज होना पड़ेगा क्योंकि marketing condition, economic condition, environmental condition, technological condition, laws, ये सारे क्या है, चेंज होते रहते हैं। तो आपको भी चेंज होना पड़ेगा। तो ऐसा नहीं कि आप चेंज नहीं करोगे, चेंज होना पड़ेगा। तो अब जो रजिस्ट कर रहे हैं उनको जो है ओवरकम, यानी कि उनके जो रेजिस्टेंस क्यों कर रहे हैं उसको समझ के उनको ओवरकम भी करना पड़ेगा। तो कैसे चेंज किया जा सकता है, मतलब कि कैसे इस रेजिस्टेंस टू चेंज को ओवरकम किया जा सकता है। तो सबसे पहले इंपॉर्टेंट चीज एजुकेशन एंड कम्युनिकेशन, यानी कि जो डर है उनको लगता है कि मैं इसको चला नहीं पाऊंगा, मशीनरी है, या फिर मैं कंप्यूटर को चला नहीं पाऊंगा, तो उसके लिए उनको एजुकेट करिए, उनको कम्युनिकेट करिए, बताइए, समझाइए, जिससे कि वो उसको एक्सेप्ट करें। या फिर पार्टिसिपेशन एंड इन्वॉल्वमेंट, यानी कि उनको जो चेंज हो रहा है उसमें पार्टिसिपेट करवाइए, उनको इन्वॉल्वमेंट करिए, जो भी डिसीजन मेकिंग हो रही है, जो भी चेंजिंग चल रही है, उन सब में उनको इन्वॉल्व करिए, जिससे कि उनको उस चीज़ के बारे में पता चले और वो उसको सीख सके और उनके अंदर कॉन्फिडेंस आए और उस चेंज को वो एक्सेप्ट करें। तीसरा है कमिटमेंट। कमिटमेंट, अब यहाँ पे सपोज करें कि बहुत सारे लोग हैं तो सबको अलग अलग बुला के उनको बोले कि आप इस चेंज के लिए कमिट करें, इस चेंज के लिए मेहनत करें, आप जो है सक्सेसफुली चीज़ों को एक्सेप्ट कर लेंगे, इस चेंज को एक्सेप्ट कर लेंगे। तो कमिटमेंट एम्प्लॉय की तरफ से जो भी रजिस्ट करा उनकी तरफ से, एम्प्लॉय की तरफ से कमिटमेंट लेके आइए। लीडरशिप, यानी कि उनको गाइड करिए, उनको सही तरीके से इन्फ्लुएंस करिए, सपोर्ट करिए, अच्छी क्वालिटी का लीडरशिप दीजिए, तो वो जो है चेंज को एक्सेप्ट कर सकते हैं। उस चेंज से जो भी उनके अंदर एक डर है या चेंज होने की वजह से उनको जो भी लॉस हो रहा है, लग रहा है, तो वो जो है उसको कॉप अप कर पाएंगे। और नेक्स्ट जो लास्ट है दैट इज़ ग्रुप कॉन्टैक्ट, यानी कि जिस भी ग्रुप से वो एम्प्लॉय जो रजिस्ट कर रहा है वो बिलोंग करता है, उस ग्रुप को कॉन्टैक्ट करके जो है ग्रुप को समझाए, तो ग्रुप की वजह से हो सकता है कि वो रजिस्ट ना करे। यानी कि जो ग्रुप अगर एक्सेप्ट कर ले रहा है चेंज को और उसका कोई एक मेंबर है जो रजिस्ट कर रहा है, तो ग्रुप अगर एक्सेप्ट कर रहा है तो वो एम्प्लॉय भी एक्सेप्ट कर लेगा। तो ग्रुप कॉन्टैक्ट करके जो है आप रेजिस्टेंस को ओवरकम कर सकते हैं। तो ये कुछ फैक्टर्स हैं जिसके थ्रू आप जो है रेजिस्टेंस को रिमूव कर सकते हैं, जो रेजिस्टेंस टू चेंज है एम्प्लॉय के अंदर उसको ओवरकम कर सकते हैं। तो होप कि आपको क्लियर होगा कि रेजिस्टेंस टू चेंज क्या होता है और कैसे आप जो है आप उससे ओवरकम हो सकते हैं। Wish you all the best, keep watching.